सब्सक्राइब करें Fully4world यूट्यूब चैनल को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी न्यू तमाम आने वाली वीडियो आपको मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म और आज की इस वीडियो में हम जो है Q&A करने जा रहे हैं। लास्ट वीक के आपके कुछ क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे और ये Q&A थोड़ा लॉन्ग होने वाला है क्योंकि इसमें मैं आपके ज़्यादा जो है लास्ट वीक के कुछ क्वेश्चंस लूँगा जिनके आंसर आपको इस वीडियो में मिलेंगे। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो है मैं करता चलूँ कि मैंने जो रिसेंटली एक PCB कोर्स बनाया है उसमें जो है मैंने 5000 फ़ी उसकी रखी है। काफ़ी सारे दोस्त जो है वो कह रहे थे कि सर हम 5000 नहीं पे कर सकते, तो उनके लिए मैंने पहले एक वीडियो बना दी हुई है जिसमें मैंने बता दिया था कि जो नहीं भी पे, पे कर सकते, जितने वो आसानी से पे कर सकते हैं। वैसे तो 5000 मैंने बहुत कम फ़ी रखी है, तो वो अगर इससे भी कम फ़ी पे करना चाहते हैं तो वो यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल रहा है स्क्रीन पर, यहाँ पर कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप पर राब्ता करके वो कोर्स को परचेज़ कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पर ये चीज़ के बहुत सारे दोस्त ये जानना चाह रहे हैं कि सर ये PCB कोर्स जो है इससे हमें फ़ायदा क्या होगा, हम क्या चीज़ सीख पाएंगे, क्या हम PCB रिपेयर कर सकेंगे। देखिए इस कोर्स में आपको जो है बेसिक जितना भी, जैसे कि आप कोई भी इंस्टीट्यूट है, कॉलेज है, वहाँ से आप कोर्सेज़ करते हैं। वैसे तो इसका कोर्स मैंने अभी तक देखा नहीं, अगर कोई है भी है तो वहाँ पर आपको सिर्फ इसकी बेसिक सिखाई जाती है, जो कि थ्योरी सिखाई जाती है। मैंने आपको पीसी इस कोर्स में जो है आपको बेसिक इसकी थ्योरी और बेसिक और इसके अलावा इसकी बेसिक वर्किंग, इसको टेस्ट कैसे करना है, डायग्राम के थ्रू भी बता बनाकर आपको दिखाया है कि कौन सा कंपोनेंट क्या करता है, उसकी टेस्टिंग कैसी है, वो ख़राब हो तो कैसे चेक होगा, सही हो तो कैसे चेक होगा। और फिर PCB में करंट देकर भी चेक करवाया है कि एक एक चीज़ को कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे चेक करना है। तो इसमें आपको जो सिखाया जो जा रहा है वो ये है कि जितने भी कंपोनेंट्स हैं इलेक्ट्रॉनिक्स, जो उसका सर्किट है, डायग्राम, मतलब मुकम्मल PCB में indoor unit, outdoor unit, inverter AC। बहुत सारे दोस्त ये भी पूछ रहे थे कि सर ये inverter AC पर है। जी हाँ, बिल्कुल फोकस inverter AC को किया हुआ है। Inverter AC में जो इसका कंप्रेसर है वो कैसे टेस्ट करना है, इसके अलावा जो कंपोनेंट्स है, मेन इसकी PCB बोर्ड है, PCB बोर्ड को बेसिक हमने समझना है कि ये क्या चीज़ है। तो जब आप इस कोर्स को कर लेंगे तो आपको ये बहुत बड़ा बेनिफिट होगा कि आपको उसकी मुकम्मल जो है PCB की समझ आ जाएगी कि उसमें कहाँ से करंट आना है, कहाँ पर जाना है, कितने वोल्ट कहाँ पर आते हैं, कितने वोल्ट कहाँ पर आते हैं, वहाँ पर नहीं आ रहे तो फिर क्या प्रॉब्लम होगी, पीछे किस चीज़ को हमने चेक करना है, ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल से बताई हैं। और स्टेप बाय स्टेप पार्ट 1 से लेकर पार्ट 14 तक, मतलब 14 पार्ट्स इसके मैंने बनाए हैं। और फ़ायदा उसी को होगा जो शुरू से लेकर एंड तक इसको स्टेप बाय स्टेप देखेगा। तो अगर कोई परचेज़ करना चाहता है तो वो यहाँ पर आपको जो कॉन्टैक्ट नंबर मिल रहा है यहाँ पर राब्ता करके परचेज़ कर सकता है। तो चलिए हम अपने Q&A की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला कमेंट है एम आज़ाज़ का, जो कह रहे हैं कि सर अगर ओवरलोड बार बार ओवरहीट होकर ट्रिप कर रही हो तो क्या रीज़न हो सकता है। देखिए इसमें रीज़न ये होगा कि आपका जो Refrigerator है उसमें कंप्रेसर का साइज़ और ओवरलोड का साइज़ मैच नहीं हुआ होगा। यानी कि मान लें कि आपने एक बड़ा चार का कंप्रेसर है, उसमें आपने एक बड़ा छः के कंप्रेसर की ओवरलोड लगा रखी है, तो वो ओवरलोड जल्दी ट्रिप हो जाएगी क्योंकि उसकी जो है रेंज थोड़ी कम होगी। तो इसीलिए कंप्रेसर और ओवरलोड के साइज़ को मैच करके लगाएंगे तो फिर प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दूसरे नंबर पर अगर कंप्रेसर ओवर हीट हो रहा हो तब भी जो ओवरलोड है वो जल्दी उसकी हीट को सेंस करके वो ट्रिप कर जाती है। तो ओवरलोड का काम ही यही होता है कि वो ओवर हीट होने पर ट्रिप कर जाए, मतलब करंट को रोक दे। और अगर आपका एक तो ये रीज़न है कंप्रेसर में कोई फॉल्ट है, वो ओवर हीट हो रहा है तो वो ट्रिप कर रही है, और दूसरा ये कि आपकी ओवरलोड आपके कंप्रेसर से मैच नहीं है, तो इसलिए जो है वो ओवरलोड ओवर हीट होकर पहले ही ट्रिप कर रही है। अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है सूरज का, जो कह रहे हैं कि सर Window AC पाँच मिनट चलने के बाद कंप्रेसर जो है वो ट्रिप हो जाता है। मैंने उसका कैपेसिटर भी चेंज किया और उसको वॉश भी किया एसी को, तो फिर भी यही प्रॉब्लम आ रही है, क्या रीज़न हो सकता है? देखें आप कंप्रेसर को उसके जो कॉमन रनिंग स्टार्टिंग पॉइंट्स हैं उनको भी लाजमी चेकआउट करें, क्योंकि वहाँ पर भी अगर लूजिंग होगी, स्पार्किंग होगी, किसी भी वजह से कार्बन आया होगा, थिम्बल सही कनेक्ट नहीं होगा, वायर लूज़ होगी, तो वो ओवरलोड ओवर हीट होकर कंप्रेसर जो है वो ट्रिप करेगा। वहाँ से आप कनेक्शन आप अपने मुकम्मल कंप्लीट करें। अगर आपकी फ़ैन स्पीड स्लो है तब भी कंप्रेसर ओवर हीट होकर ट्रिप हो सकता है। तो दूसरे नंबर पर मेन चीज़ इसमें यह है कि आपने इसकी सिर्फ वायरिंग को देखनी है। अगर इसकी वायरिंग बिल्कुल ठीक है, जो कॉमन रनिंग स्टार्टिंग और फिर कैपेसिटर तक इसकी वायरिंग ठीक है और आपकी वोल्टेज भी ठीक है और मतलब कहीं से वायरिंग लूज़ नहीं है, इसके बावजूद ये प्रॉब्लम आ रही है, तो फिर आपके कंप्रेसर में फॉल्ट हो सकता है। कैपेसिटर आपने ऑलरेडी चेंज कर दिया है, वॉश भी कर लिया है, फिर आपके कंप्रेसर में फॉल्ट हो सकता है। गोलू शर्मा कह रहे हैं कि F1 एरर आ रहा है, क्या फॉल्ट हो सकता है? F1 एरर जो है हमारे नॉर्मल जो मैंने ज़्यादातर फेस किया है, F1 का एरर वो हमारे आउटडोर यूनिट के PCB बोर्ड में होता है फॉल्ट, इंडोर में नहीं। आउटडोर यूनिट में PCB में फॉल्ट होता है। और आउटडोर यूनिट में जो हीट सिंक लगा होता है PCB बोर्ड में, हीट सिंक के नीचे कुछ कंपोनेंट्स लगे होते हैं जिनमें IPM मॉड्यूल हो गया और IGBT Schottky डायोड हो गया और ब्रिज रेक्टिफायर हो गया। इनमें से कोई भी अगर कंपोनेंट ओवर हीट हो रहा होगा तो ये F1 का एरर आ जाता है। तो F1 एग्जैक्ट है किस चीज़ का? IPM मॉड्यूल का, ठीक है। IPM IC एक बड़ा सा है जो कि आपको हीट सिंक के नीचे देखने को मिलेगा, इसे IPM मॉड्यूल कहते हैं। तो IPM मॉड्यूल का ये F1 एरर है। तो F1 एरर जब भी आएगा तो ये लाजमी नहीं कि IPM ही ख़राब है तो F1 आ रहा है। IPM के साथ काफ़ी सारी जो लेग्स होती हैं वो आ, कुछ माइक्रो कंट्रोलर में जा रही हैं, कुछ कहीं और, कुछ और तीन जो है वो UVW भी होती है। तो वहाँ पर जो है अगर आपका IPM के साथ जो जो चीज़ें कनेक्ट है उनमें से कोई भी SMD रजिस्टर ही अगर ख़राब हो जाता है कोई एक भी, तो आपको ये F1 यानी कि IPM का ही एरर आएगा। तो आपको चेक क्या करना है, IPM मॉड्यूल और IPM मॉड्यूल के साथ जो चीज़ें लगी हुई हैं, जो IC कनेक्ट्स हैं, उनको चेक करना पड़ेगा। इसके ऊपर मैंने वीडियोस तो नहीं बनाई, मैं जल्द ही वीडियो भी बना दूंगा। और वैसे मैंने कोर्स जो है, जिन्होंने कोर्स परचेज़ किया है वो लाजमी मेरा कोर्स कंप्लीट करें, देखें। उसमें मैंने जो है IPM मॉड्यूल को मुकम्मल चेक करने का बताया हुआ है और इसमें मैंने F1 एरर का भी बताया हुआ है कि F1 जो एरर है वो किस वजह से आता है और उसको कैसे हमने चेकआउट करना है, वो मैंने कोर्स में मुकम्मल कंप्लीट किया हुआ है। तो जिन भाइयों ने अभी तक कोर्स नहीं किया, वीडियो को शुरू में मैंने मोबाइल नंबर दे दिया था, व्हाट्सएप नंबर, तो वहाँ पर कॉन्टैक्ट करके वो कोर्स परचेज़ कर सकते हैं।
अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है निखिल कुमार का, जो कह रहे हैं कि सर मैंने आज वीडियोकॉन का Refrigerator जिसमें गैस चार्ज की, मैंने उसको वॉश भी किया, उसको क्लीन मतलब करके उसमें से ऑयल काफ़ी निकला, 190 लीटर का Refrigerator है, तो उसमें जो रनिंग प्रेशर है वो ज़ीरो से 10 पी एस आई तक आ रहा है और जब फ्रिज को ऑफ किया, बंद किया, तो स्टैंडिंग प्रेशर जो है उसमें 20 से 25 आ रहा है पी एस आई, तो क्या ये ठीक है? जी हाँ, बिल्कुल ठीक है। अगर आप कुछ देर और वेट करेंगे तो इसका प्रेशर जो स्टैंडिंग जो स्टैंडिंग प्रेशर होता है ऑफ Refrigerator में थोड़ा और बढ़ जाता है, क्योंकि अभी जब Refrigerator में कूलिंग मौजूद होती है तो वो अभी जो प्रेशर है स्टैंडिंग वो हमें कम ही बताता है। तो अगर आपकी आपने चीज़ मेन चीज़ ये नोट करनी होती है, वैसे तो वेट के हिसाब से चार्ज करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, अगर वेट के हिसाब से हम नहीं चार्ज कर रहे, नॉर्मल वैसे नॉर्मल जैसे हम चार्ज करते हैं वैसे ही कर रहे हैं, वैक्यूम करने के बाद चार्ज गैस कर रहे हैं, तो फिर हमें ये देखना था कि Refrigerator में नीचे जो है प्लेट जो है वहाँ पर आइस आ गई, अगर आ गई है तो मतलब ठीक है। और दूसरे नंबर पर यह कि उसकी जो सक्शन लाइन है, जो रिटर्न, जहाँ जिसे हम रिटर्न भी बोलते हैं, सक्शन लाइन, वहाँ पर जो है वो चिल होना चाहिए, वहाँ पर आइस नहीं आनी चाहिए। अगर वहाँ पर आइस आ जाती है तो मतलब गैस आपकी ओवर है, वहाँ पर आपकी एक तो आइस नहीं आनी चाहिए और बिल्कुल भी चिल ना हो ऐसा भी नहीं, नॉर्मल चिल वो होना चाहिए, मतलब ठंडा होना चाहिए, बर्फ़ वहाँ पर नहीं आनी चाहिए। तो इससे हमें ये आइडिया हो जाता है कि वहाँ पर चिल हो गया, मतलब ठंडा हो गया। जैसे कि हमारे एसी में रिटर्न आ जाए तो हम समझते हैं कि गैस हमारी बेहतरीन कंप्लीट हो गई है, ऐसे ही Refrigerator में भी आप कर सकते हैं। अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है गुरविंदर सिंह का, जो कह रहे हैं कि सर हम गैस को रिमूव किए बगैर Refrigerator में आठ छः सौ एक का कंप्रेसर है उसका प्रेशर चेक कर सकते हैं। देखिए वैसे हंड्रेड परसेंट तो आप वैसे ही चेक कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ टिप्स मैं आपको दे दूं कि आप अगर मतलब गैस अभी आपने बाहर नहीं निकालनी, लेकिन आप आइडिया लेना चाहते हैं कि कंप्रेसर का प्रेशर कंप्लीट है, सही है कि नहीं सही, इसके लिए आपको पिन वाल लगाना होगा या फिर Refrigerator में कुछ में पहले से ही लगा हुआ होता है, तो वहाँ पर आपने अपनी लाइन गेज कनेक्ट कर लेनी है। आपको स्टैंडिंग प्रेशर शो होगा जितना भी होगा, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ पी एस आई जितना भी प्रेशर शो होता है आपको शो होगा गेज पर आपकी, तो आपको कांटा कांटा दिखाई देगा वहाँ पर जितना भी है, ठीक है। पी एस आई आपने प्रेशर नोट करके रखना है। उसके बाद जब आप Refrigerator को ऑन करेंगे तब आपने देखना है कि उसका कांटा जो है वो बिल्कुल नीचे आता है कि नहीं। वो नॉर्मल मैक्सिमम एक से दस पी एस आई के आसपास अगर आ जाता है और कूलिंग Refrigerator स्टार्ट कर देता है और कंडेंसर जो है वो हीट हो जाता है, तो मतलब आपका कंप्रेसर प्रेशर बना रहा है। अगर उसका प्रेशर मैक्सिमम चालीस पचास पी एस आई या साठ पी एस आई, मतलब थोड़ा बहुत नीचे आया, ज़्यादा नीचे नहीं आया, मैक्सिमम फिफ्टी फिफ्टी मतलब सेंटर में कहीं रुक गया कांटा, तो उसका मतलब ये होगा कि आपका Refrigerator जो है उसमें कंप्रेसर जो है वो प्रेशर बना रहा है, लेकिन पूरा 500 पी एस आई या 400 450 पी एस आई नहीं बना रहा, कम बना रहा है, उसका पंप वीक हो चुका है। और दूसरे नंबर पर उसके बाद अगर वो भी नहीं आता कांटा नीचे, मतलब जहाँ पर स्टैंडिंग हालत में था, Refrigerator ऑफ थी जब, जहाँ पर कांटा खड़ा था आपकी गेज पर, मीटर पर, तो ऑन करने के बाद भी वहीं का वहीं खड़ा है अगर, तो इसका मतलब यही हुआ कंप्रेसर चल रहा है लेकिन वहाँ पर कांटा नहीं हिल रहा, तो इसका मतलब यही होगा कि कंप्रेसर की वाइंडिंग मतलब काम चल रहा है, कंप्रेसर ऑन है, लेकिन ये प्रेशर नहीं इसका पंप बना रहा है तो फिर हंड्रेड परसेंट आपका कंप्रेसर जो है प्रेशर वो वीक होगा, बिल्कुल डेड हो गया होगा। तो ये आइडिया होता है। इस तरह से आप आइडिया ले सकते हैं। मतलब ये टिप्स है जिसको आप यूज़ करके ऐसे जो है आप इसका प्रेशर जो है वो मालूम कर सकते हैं कि ये सही है प्रेशर या नहीं सही। तो ये तरीकाकार आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है अबू तलहा का, जो कह रहे हैं, काफ़ी गुस्से में उन्होंने कमेंट किया है, जो कि मैं आपको बता दूं कि वो कह रहे हैं कि आपने न्यूट्रल में जो है आपने न्यूट्रल नहीं दी, आपने न्यूट्रल में फेस दिया है और फेस में आपने न्यूट्रल दी है, जबकि कॉमन पर फेस देना चाहिए और दूसरी न्यूट्रल पर हमें न्यूट्रल देनी चाहिए, उन्होंने ये कहा है। तो मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि सिंगल फेस में जब भी आप कभी लगाते हैं, जैसे कि घरों में हम स्विच वगैरह लगाते हैं, कोई भी चीज़ मतलब जिसमें शू आगे लगा हुआ हो हम लगाते हैं, हमने कभी भी ये चीज़ नोट नहीं की कि किस पर हम फेस दे रहे हैं। टेस्टर से पहले चेक कर लें कि फेस कहाँ पर है, न्यूट्रल कहाँ पर है। सिंगल फेस में आप न्यूट्रल फेस मतलब आप कोई भी चीज़ ऑन करना चाहते हैं तो आप स्विच ऐसे लगा लें या फिर ऐसे लगा लें, आपकी चीज़ बेहतरीन चलती है, उसमें कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई। हाँ, ये चीज़ इनकी बिल्कुल ठीक है कि कंपनी जो है वो अपने मतलब डिज़ाइन में जो भी वायरिंग होती है डायग्राम में वो हर चीज़ को इक्वल रखती है। मतलब जैसे कि ब्राउन वायर है उसको फेस देगी और ब्लैक वायर हो गई या फिर इसके अलावा ग्रीन वायर है उसको अर्थ अर्थ रखेगी, ब्लैक वायर को हमारी जो है न्यूट्रल रखेगी, ब्लू वायर को भी न्यूट्रल रखेगी। उस तरह से हम करें तो वो काफ़ी अच्छी बात है, कलर कोडिंग हो जाती है। लेकिन सिंगल फेस में जब भी हम न्यूट्रल फेस देंगे तो इसमें हमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि हम उसमें जो है कॉमन को ही फेस दें या फिर रनिंग को ही न्यूट्रल दें या रनिंग को ही फेस दे। कुछ लोग मैंने देखा है वो कहते हैं रनिंग को फेस देना चाहिए और कॉमन को न्यूट्रल देनी चाहिए, तो कुछ लोग इस तरह उल्टा भी कह देते हैं। तो आप जैसे भी देंगे सिंगल फेस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हाँ, थ्री फेस में प्रॉब्लम होती है, तीनों फेस कंप्रेसर को जाने होते हैं, अगर तीनों में से एक फेस हम मिस कर देंगे उसकी जगह न्यूट्रल दे देंगे तो प्रॉब्लम बनेगी। तीनों फेस हमने देने होते हैं वहाँ पर, वहाँ पर अगर हम फेस जो है चेंज कर देंगे, तीनों फेस को हम चेंज भी कर देंगे तो वहाँ पर जो है प्रॉब्लम बन जाएगी। लेकिन यहाँ पर जो है एक न्यूट्रल है, एक फेस है, और यहाँ पर आपको पता है पचास साठ हर्ट्ज जो है इसमें फ्रीक्वेंसी होती है, जो कि न्यूट्रल कभी फेस में चला जाता है और फेस न्यूट्रल में ऐसे तब्दील होती रहती है, तो इसी में इसीलिए इसमें जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और दूसरे नंबर डीसी करंट है, वहाँ पर भी ये प्रॉब्लम होती है। हमें जो पॉजिटिव है वो पॉजिटिव पर ही लगाना है, नेगेटिव नेगेटिव पर ही लगाना है, इन चीज़ों में होती है। और जिस चीज़ में ऐसी मतलब होगी कोई प्रॉब्लम मैं ज़रूर आपको गाइड करूँगा उसमें, लेकिन सिंपल 220 वोल्ट जो है हमारे उनमें ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती। अगला कमेंट हमारे साथ आ जाता है अबू आमिर का, जो कह रहे हैं कि सर फ्रिज दो मिनट दो तीन मिनट चलती है और फिर बंद हो जाती है, क्या प्रॉब्लम हो सकती है इसमें? सबसे पहले आप कंप्रेसर को डायरेक्ट चलाइए, मैं काफ़ी बार कमेंट्स में रिपीट कर चुका हूँ, जब भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आए तो आप अपने Refrigerator के कंप्रेसर को डायरेक्ट चला कर देख लिया करें। अगर वो डायरेक्ट सही चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं, तो फिर आपके रिले ओवरलोड में फॉल्ट होता है। और अगर वो डायरेक्ट सही मतलब डायरेक्ट ही नहीं सही चल रही तो फिर आपके कंप्रेसर में फॉल्ट होता है। तो ये बहुत ही आसान सी टिप्स है, इन पर मैंने वीडियोस भी बनाई हुई है, मेरी वीडियो लिस्ट भी में जाकर भी आप वीडियो को भी देख सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान और सबसे बेहतरीन तरीका है, कंप्रेसर को डायरेक्ट चेक कर लिया करें। यहाँ पर एक भाई कमेंट कर रहे हैं हमें कि सर Refrigerator जो है वो चलती चलती बंद होगी, फिर हमने दो तीन घंटे बाद उसको ऑन किया तो वो फिर चल पड़ी। हमने जो है पहले रिले ओवरलोड हर चीज़ मतलब चेक की तो वो उसमें जो है प्रॉब्लम ये थी कि वो ऑन नहीं कर रही थी Refrigerator, compressor ऑन नहीं हो रहा था। जब दो तीन तीन घंटे बाद हमने उसको ऑन किया तो वो तो चल पड़ी। तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है इसमें? ये हो सकता है कि आपका कंप्रेसर जो है वो, अगर आपकी रिले ओवरलोड पहले ठीक थी वो बाद में भी ठीक ही है, लेकिन कंप्रेसर जो है उसके इंटरनली अंदर भी एक ओवरलोड होती है, अगर वो ओवर हीट हो जाए तो अंदर से ही उसका सर्किट जो है वो कट कट ऑफ हो जाता है। तो जब दो तीन घंटे बाद वो नॉर्मल पोजीशन पर आया होगा, नॉर्मल टेम्परेचर पर, तो उसकी वो ओवरलोड ऑन होगी होगी, तो वहाँ पर जो है आपका जब आपने सप्लाई दी होगी तो वो कंप्रेसर वर्किंग में आ गया होगा। तो इस तरह हो जाता है। जब भी कंप्रेसर ओवरहीट हुआ हो तो फौरी टेस्ट नहीं करना चाहिए उसको, हमें पानी से कपड़ा गीला करके उसको एक बार ठंडा कर लेना चाहिए या फिर कुछ घंटे छोड़ देना चाहिए ताकि वो ठंडा हो जाए, फिर फाइनली आप टेस्ट करें, फिर ही आप हंड्रेड परसेंट कंप्रेसर को टेस्ट कर पाएंगे। तो यकीनन यही चीज़ हुई, हुई होगी कि वो ओवर हीट हुआ होगा उस वक्त, तो जब आपने दो तीन घंटे बाद चलाया वो नॉर्मल टेम्परेचर पर आया तो आपने ऑन किया वो चल गया होगा। अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है विशाल भाई का, जो कह रहे हैं कि सर फाइव टन एसी जो गैस है वो वैक्यूम पर आ रही है, यानी कि कांटा उनका वैक्यूम पर आ रहा है, रीडिंग वो देखते हैं तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम है कि वो चोकिंग हो रही है। सिस्टम सिस्टम को अब चोकिंग कैसे क्लियर करनी है उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियोस भी बनाई हुई है, तो आपको यहाँ पर क्लियर कर दूँ कि सिस्टम को चोकिंग आपने इंडोर यूनिट को क्लीन करना है, उसमें ऑयल हो सकता है, पाइपिंग में ऑयल हो सकता है। मोस्टली जो ऑयल होता है वो आउटडोर यूनिट में होता है। आउटडोर यूनिट कैपलरी आपको ये क्लीन करनी है। कैपलरी ट्यूब ड्राई फिल्टर हो सके तो आप उसको चेंज कर दें, इसमें आउटडोर यूनिट में जो फिल्टर लगा हुआ हो अगर लगा हुआ है तो उसको चेंज कर दें, नहीं तो कैपलरी और कंडेंसर को अच्छे से क्लीन करें, वॉश करें। इंडोर यूनिट और इसकी पाइपिंग को भी लाजमी से देखें। क्लीन करने के बाद जब आप इसको ऑन करेंगे, वैक्यूम करके गैस चार्ज करेंगे तो उम्मीद है इंशाल्लाह ये बेहतरीन तरीके से काम करेगा। अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है हुज़ैफ़ा का, जो कह रहे हैं कि सर अगर Refrigerator जो है वो अर्थ करे तो क्या प्रॉब्लम होगी, हमें क्या करना चाहिए। आ, सबसे पहले तो आपको ये चीज़ देख लेनी चाहिए कि Refrigerator में कोई चीज़ शॉर्ट तो नहीं, कंप्रेसर, थर्मोस्टेट, कोई भी चीज़, मतलब कोई वायरिंग ही कोई शॉर्ट तो नहीं। अगर वो शॉर्टेज है तो फिर तो आपको शॉर्टेज ही सबसे पहले क्लियर करनी है। शॉर्टेज कैसे टेस्ट की जाती है, मीटर को कंटिन्यूटी मोड पर रखें, Refrigerator का स्विच लें, एक मीटर की वायर जो है वो स्विच की किसी भी एक पॉइंट पर लगाएं और एक बॉडी के साथ लगाएं। नहीं बता रही तो फिर दूसरे पॉइंट पर लगाएं, वो बॉडी के साथ ही लगी रहेगी। तो अगर कंटिन्यू आती है तो मतलब रेजिस्टेंस या कंटिन्यू आती है तो मतलब आपके इंटरनली कोई शॉर्टेज है। अगर नॉर्मल कई बार ये भी होता है कि Refrigerator वैसे ही अर्थिंग प्रॉब्लम आ रही होती है, तो वहाँ पर ये जो है आप वैसे घरों में अगर अर्थिंग आपकी वायरिंग हुई है तो फिर आप थ्री पिन शू लें, ठीक है, तो उसमें जो है नॉर्मल न्यूट्रल फेस लगाएं और ऊपर जो एक बड़े वाला पॉइंट होता है जो अर्थिंग वाला, वहाँ पर अर्थ वाली वायर लगाकर Refrigerator में भी अर्थ वाली जगह पर लगाकर आप उसको वहाँ पर लगाएं शू में, तो फिर आपकी अर्थिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन अगर आपके घरों में अर्थिंग वायरिंग नहीं है तो फिर आपको क्या कर लेना चाहिए, आप एक स्टील का कील लें जिसको आप कहीं भी एक साइड पर कॉर्नर पर उसको हैमरिंग करके उसके साथ अच्छे से वायर कनेक्ट करके वो Refrigerator की बॉडी के साथ कनेक्ट करेंगे। एक ये तरीकाकार होता है। वैसे अगर अर्थिंग हुई हो तो वो बेहतरीन तरीका है, उसमें आप अर्थिंग शू में लगाकर ही आप स्विच में लगा सकते हैं, तो फिर अर्थिंग प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। यहाँ पर अगले कमेंट में हमारे पास पूछा जा रहा है कि सर R32 और R410A गैस को चार्ज करते, टॉप अप करते वक्त क्या कंप्रेसर के ब्लास्ट होने के चांसेस होते हैं? मुकम्मल आप गैस चार्ज करते हैं जब बिल्कुल शुरू से लीकेज रिपेयर करके तो तब तो चांसेस बन सकते हैं, लेकिन यहाँ पर नॉर्मल जब आप सिर्फ टॉपअप कर रहे हैं तो वहाँ पर चार्ज चांस कम ही होते हैं, लेकिन अगर आप केयर नहीं करेंगे तो चांस बन भी सकते हैं। उसमें मेन चीज़ ये होती है कि आपने जब भी लिक्विड तो आपने चार्ज करना ही है टॉपअप करते वक्त, लेकिन लिक्विड मैंने कुछ टेक्नीशियन देखे हैं जो कि लिक्विड चार्ज करते हैं और सिलेंडर को काफ़ी ज़्यादा देर उल्टा रखकर मतलब लिक्विड जाने देते हैं, हालांकि लिक्विड जो है वो कम जाता है और प्रेशर उसका ज़्यादा होता है। तो इसी तरह जो है अगर आप लिक्विड को 10, 15, 20 सेकेंड सिलेंडर को उल्टा रखेंगे तो बहुत ज़्यादा गैस अंदर चली जाती है जो कि कंप्रेसर को डैमेज कर सकती है। तो इसीलिए आप 4-5 सेकेंड लिक्विड उल्टा करें, जाने दें, फिर सीधा कर दें, उसको साइड पर रखें और आ, कुछ 2-4 मिनट जो है उसको फॉलो करें उसकी रीडिंग को, ताकि आपकी गैस जो है अप डाउन जहाँ पर भी जो है कांटा आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा अभी गैस हमारे कितनी और जानी है और कितनी अभी चली गई है। तो फिर दोबारा आप थोड़ी मतलब वेट कर कर के आप टॉपअप करें, जब चार्ज कर रहे हो तब भी आप वेट कर कर के चार्ज करें। बहुत ज़्यादा लिक्विड अगर आपका जाएगा एक बार ही तो कंप्रेसर के वाल जो है वो डैमेज हो सकते हैं, कंप्रेसर ओवर हीट होकर कई बार ट्रिप भी हो जाता है। मैंने ऐसे केसेस जो हैं वो देखे हुए हैं। तो आपको जो है इन चीज़ों को फॉलो रखना है। गैस लिक्विड चार्ज करें लेकिन लिक्विड आप स्लो स्लो चार्ज करें, साथ साथ गेज को और उसको हमारी जो मैनीफोल्ड गेज है उनको फॉलो करते रहें कि प्रेशर हमारा अब कितना हो गया है। थोड़ी देर बाद फिर चार्ज करें, फिर देखें कितना हो गया है। तो मैक्सिमम 2-4 मिनट का तो गैप इसमें आप दें। अगला कमेंट हमारे पास आ जाता है यूनस खान का, जो कह रहे हैं कि सर कोका कोला Refrigerator में जो है फ्रीज़र है उसमें आइस आ रही है पाइप पर, तो गैस भी बिल्कुल ठीक है, R134 से रेफ्रिजरेंट है उसमें, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है? उसमें जो है अगर फ्रीज़र है तो उसमें जो है कंडेंसर लगा हुआ होगा, कंडेंसर अगर उसका गंदा है, डस्टी है काफ़ी ज़्यादा, तो उसको वॉश करें, उसकी वजह से भी आइस आ जाती है। और दूसरे नंबर पर अगर फ़ैन लगा हुआ है तो फ़ैन स्पीड भी उसकी अगर स्लो हो गई है या फिर वो रुक गया है फ़ैन, तो इसकी वजह से भी जो है आपके पाइप पर आइस आ जाती है। तो इस चीज़ों को आप देखें कि इसका कंडेंसर और फ़ैन जो है वो दोनों बिल्कुल ठीक हैं, वो क्लीन है और स्पीड वगैरह इनकी ठीक है। और तीसरे नंबर पर यह है कि इसका अगर जो डोर है वो अगर कहीं से भी ओपन है ओपन हो या रबड़ उसकी ख़राब हो गई हो, ठीक है, जो डोर किट होती है वो अगर ख़राब हो गई है या ओपन रहता है कहीं से, तो फिर भी इसमें आइस आने के चांसेस बन जाते हैं पाइप पर। इन चीज़ों को आप क्लियर करें, आपको इन्हीं में भी इन्हीं में ही फॉल्ट मिल जाएगा। यहाँ पर एक भाई कह रहे हैं कि भाई अगर इंडोर यूनिट का you band leak हो जाए तो उसका प्रॉपर तरीकाकार क्या है उसको रिपेयर करने का। You band अगर तो आपका दूसरी साइड से लीक हो जाता है, जहाँ पर जो है हमारे इसके नॉर्मल पाइप्स होते हैं ज़्यादा इंडोर यूनिट में, एक साइड पर तो सिर्फ you band होते हैं और एक साइड पर you band होते हैं और साथ पाइप पाइपिंग भी होती है दूसरी, वहाँ से अगर हो जाए तो वहाँ पर तो आप you band को चेंज भी कर सकते हैं। You band market से इजीली मिल जाते हैं तो उसको निकाल कर आप न्यू भी लगा सकते हैं। अगर दूसरी साइड से मिल आपके लीकेज हो जाती है तो वहाँ पर आपको वही रिपेयर करना होता है। अगर वो रिपेयर नहीं हो पा रहा, काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका है, ख़राब हो चुका है, तो फिर उसका एक तरीकाकार होता है कि उसको आप जो है थोड़ा सा मतलब जो उसकी फिंजें हैं उसको आप थोड़ी थोड़ी जो है अंदर की तरफ करें और वहाँ से आप किसी भी ब्लेड की मदद से उसको बिल्कुल फ्लैट काट दें और वहाँ पर you band adjustment करनी पड़ेगी, मतलब वहाँ पर आपको अल्ट्रेशन करके जो है वो काम चलाना पड़ेगा। वैसे तो कोशिश करें कि वही you band आप क्लियर कर कर पाएँ। एक साइड से तो आपको ऑप्शन मिल जाती है कि आप न्यू लगा लें और दूसरी साइड पर आपको ऑप्शन नहीं होती, तो वहाँ पर एक मैं वीडियो जल्दी ही बना दूंगा कि जिसमें जो है वहाँ पर भी आप अल्ट्रेशन करके कैसे जो है उसको काम में ले सकते हैं, क्योंकि मैंने you band खाली चेंज करने की तो वीडियो बनाई है, लेकिन वहाँ पर अल्ट्रेशन करके you band कैसे लगाया जाता है वहाँ पर मैंने वीडियो नहीं बनाई, तो मैं उसके ऊपर भी जल्दी वीडियो बना दूंगा। यहाँ पर हमारे पास कमेंट आ जाता है साजिद भाई का, जो कह रहे हैं कि सर हम क्या ऐसा कर सकते हैं कि स्प्लिट एसी में अगर आउटडोर यूनिट में जो PCB लगा हुआ है वो रिमूव कर दें और आउटडोर को डायरेक्ट कर दें और इंडोर यूनिट का PCB जो है वो लगा रहे, उसी से हम आउटडोर यूनिट को चला लें। ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर inverter AC है तो वो PCB के साथ कम्युनिकेशन उसकी मैच होना ज़रूरी है। दूसरे नंबर पर उसका कंप्रेसर अगर डीसी इन्वर्टर है तो वो तो कभी भी नहीं चलेगा। हाँ, अगर कंप्रेसर उसका एसी है, मतलब एसी वोल्ट पर ऑपरेट होने वाला है 220 वोल्ट पर, तो फिर आप उसमें इजीली जो है उसकी PCB रिमूव कर सकते हैं। इंडोर यूनिट की भी आप करना चाहें तो वो भी रिमूव कर सकते हैं। वहाँ पर आप यूनिवर्सल PCB लगाकर सिंपल जो हमारा एसी होता है वो बना सकते हैं। लेकिन जितने भी inverter AC आ रहे हैं उनमें ज़्यादातर कंप्रेसर डीसी, ज़्यादातर मोस्टली जो है मैंने देखा है वो inverter डीसी compressor ही आ रहे हैं, क्योंकि डीसी कंप्रेसर आ रहे हैं तो ही PCB लगाना ज़रूरी है उसमें। अगर डीसी ना हो तो फिर तो PCB जो है आपको इतना बड़ा सेटअप लगाने की ज़रूरत नहीं होती। तो उसमें जो है आपको PCB इसीलिए लगा कर दिया गया है कि कंप्रेसर को वो PCB operate कर सके। तो आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर आपका कंप्रेसर 220 वोल्टेज होगा तो फिर आप ऐसा कर सकते हैं। तो ये था Q&A, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर न्यू है तो Fully4world YouTube channel को इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।